नमस्कार तो आज हम बात करेंगे ISL के विंटर विंडो के टॉप टेन ट्रांसफर्स के बारे में। तो काफी इंटरेस्टिंग ट्रांसफर्स हुए हैं, तो चलिए हम बात करते हैं एक एक करके सबके बारे में। तो फर्स्ट हम बात करेंगे अनिकेत जाधव की, जो कि ईस्ट बंगाल से गए हैं ओडिशा एफसी में और दो साल का कॉन्ट्रैक्ट इन्होंने साइन किया है। और जैसे कि आप देख सकते हैं अनिकेत एक विंगर है, लेकिन ईस्ट बंगाल के मैचेस में ज्यादा दिखे नहीं, सिर्फ छह मैचेस उन्होंने वहां पर खेले और उनको एक टाइम तो रिजर्व टीम में भी भेज दिया गया था। तो I hope कि उड़ीसा एफसी अनिकेत जाधव का सही तरीके से यूज कर पाए। फिर दूसरा ट्रांसफर है ग्यामार निकुम का, जो राजस्थान यूनाइटेड से मुंबई सिटी में गए हैं और इनकी एज अभी केवल अठारह साल है और इनको 75 लाख रुपीस की ट्रांसफर फीस देकर मुंबई सिटी ने लिया है और ये एक रिकॉर्ड ट्रांसफर फीस है इस एज के प्लेयर के लिए। और अभी इनके ileague के परफॉर्मेंस की बात करें तो उन्होंने चार मैच खेले जिसमें एक गोल मारा, लेकिन इनका डूरंड कप का जो परफॉर्मेंस था वो काफी लाजवाब। वहां पर उन्होंने एटीके मोहन बागान और मुंबई सिटी जैसी टीम्स के अगेंस्ट गोल स्कोर किया था और अब फाइनली ये बहुत अच्छी टीम में जा चुके हैं, तो I hope कि इनका डेवलपमेंट वहां पर बहुत सही से हो। तीसरे नंबर पर आते हैं दानिश फारूक, जो कि बेंगलुरु एफसी से गए हैं केरला ब्लास्टर्स में और केरला ब्लास्टर्स ने इनको 25 लाख रुपए की ट्रांसफर फीस देकर खरीदा है। और दानिश फारूक ने केरला ब्लास्टर्स में तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, जिसके अंडर उनको लगभग एक करोड़ के आसपास सैलरी मिलेगी पर सीजन। और बेंगलुरु एफसी में उनका काफी इंपैक्ट था और इस सीजन उन्होंने दस मैच में एक गोल भी स्कोर किया। तो I hope कि केरला ब्लास्टर्स में भी अपना मैजिक कुछ दिखा पाए। फिर चौथे नंबर पर हम बात करेंगे पुटिया की, जो कि केरला ब्लास्टर्स से एटीके मोहन बागान में गए हैं और ये भी एक सेंट्रल मिडफील्डर है और इनका बहुत अच्छा रोल आपने पिछले सीजन के ISL में देखा केरला ब्लास्टर्स के लिए, लेकिन इस सीजन उनको वहां पर सही गेम टाइम नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से उन्होंने एटीके मोहन बागान में जाना बेहतर समझा। तो एक बहुत अच्छा मूव पुटिया के लिए हो सकता है क्योंकि वो बहुत ही टैलेंटेड मिडफील्डर है। फिर पांचवें नंबर पर हम बात करेंगे डिलन फॉक्स की, जो कि ऑस्ट्रेलियन प्लेयर है और ये fcgoa से जमशेदपुर एफसी में गए हैं। और देखिए आपको जैसे कि पता है कि जमशेदपुर एफसी से पीटर हार्टले ने क्लब छोड़ा है, तो उनकी रिप्लेसमेंट के रूप में आप इनको देख सकते हैं। और डिलन फॉक्स fcgoa के लिए भी इस सीजन दस मैच में एक गोल स्कोर कर चुके हैं, तो एक बहुत अच्छा रिप्लेसमेंट और बहुत अच्छी साइनिंग भी आप डिलन फॉक्स की बोल सकते हैं जमशेदपुर एफसी के लिए। फिर छठवें नंबर पर हम बात करेंगे उदांता सिंह की, जिन्होंने अभी केवल प्री कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है और वो बेंगलुरु एफसी छोड़कर fcgoa में जाने वाले हैं। तो जैसे कि उनका कॉन्ट्रैक्ट बेंगलुरु एफसी के साथ 2023 सीजन तक का था, इसलिए fcgoa के लिए उन्होंने प्री कॉन्ट्रैक्ट साइन किया और वो ज्वाइन करेंगे उनको समर के टाइम पे। तो उदांता सिंह एक बहुत अच्छी साइनिंग fcgoa के लिए हो सकते हैं। फिर सातवें नंबर पर हम बात करेंगे विकास युमनाम की, जो कि राउंड ग्लास पंजाब से ileague में खेलते थे और अब चेन्नई एफसी में आ चुके हैं और ये एक बहुत टैलेंटेड सेंटर बैक प्लेयर है। तो वैसे तो चेन्नई में ऑलरेडी सेंटर बैक्स है, लेकिन एक यंग प्लेयर के रूप में फ्यूचर के हिसाब से चेन्नई को बहुत अच्छा प्लेयर मिल गया है विकास के रूप में। तो I hope कि चेन्नई में उनको बहुत अच्छा गेम टाइम मिले और विकास अपने गेम को और ज्यादा डेवलप कर सकें। फिर आठवें प्लेयर है जेक जार्विस, जो कि इंग्लैंड के प्लेयर है और ये अभी तक फिनलैंड की लीग में खेल रहे थे और अभी इन्होंने ट्रांसफर लिया है ईस्ट बंगाल में। तो जैसे कि आपको पता है कि अभी तक ईस्ट बंगाल पे ट्रांसफर बैन चल रहा था, तो जैसे उनका ट्रांसफर बैन हटा वैसे उन्होंने साइनिंग करी। और जेक जो है विंगर और फॉरवर्ड पोजीशन पर बहुत अच्छे से खेल सकते हैं और इनका यूज ईस्ट बंगाल में बहुत अच्छे से किया जा सकता है क्योंकि एक बहुत ही टॉल और फिजिकल प्लेयर है और काफी ज्यादा एक्सपीरियंस रखते हैं। तो I hope कि इनका थोड़ा सा इंपैक्ट ईस्ट बंगाल में हमको देखने को मिलेगा। फिर नौवे प्लेयर है स्लावको दामजानोविच, जो कि मॉन्टोनेग्रो कंट्री के प्लेयर है और अभी तक ये सर्बियन लीग में खेल रहे थे और वहां से उन्होंने ट्रांसफर लिया एटीके मोहन बागान में और ये बहुत ही शानदार और बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस्ड सेंटर बैक है और ये ऑलरेडी चेन्नई एफसी के लिए ISL में खेल चुके हैं दो हजार इक्कीस बाईस के सीजन में। तो जिस तरीके से एटीके मोहन बागान के डिफेंस में थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो उसको शायद ये फुलफिल कर पाएंगे। फिर टेंथ बेस्ट साइनिंग की बात करें तो वह फेडरिको गैलेगो, जिनको आप ऑलरेडी अच्छे से जानते ही होंगे। तो ये अभी खेल रहे थे उरुग्वे के सेकंड डिवीजन क्लब में और अभी इन्होंने ट्रांसफर लिया एटीके मोहन बागान में। तो ये एक बहुत ही अच्छे अटैकिंग मिडफील्डर है और इससे पहले आप ऑलरेडी इनको ISL में देख चुके हैं नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की जर्सी में और फिर 2021 के टाइम पर इनको नी इंजरी हो गई थी सीरियस वाली, जिसके कारण काफी दिनों तक इनको आप खेलते हुए नहीं देख पाए थे। लेकिन अब इनको वापस से ISL में देखने वाले हैं और I hope कि ये वापस अपनी पीक परफॉर्मेंस पर आ पाए और एटीके मोहन बगान को कुछ इसका बेनिफिट मिल पाए। तो यही थे टॉप टेन बेस्ट ट्रांसफर मेरे हिसाब से इस ISL के विंटर विंडो के। तो आप बताइए आपको कौन सा ट्रांसफर सबसे बेस्ट लगा, जो भी आप कहना चाहें जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।